Hello everyone, IITian Trader Family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आज के दिन की जो बड़ी खबरें आई हैं उनके बारे में, और साथ में एक सबसे बड़ी खबर कि अब इंडिया के अंदर भी फ्रैक्शन शेयर सिस्टम है वो लागू होने वाला है। इसका मीनिंग क्या है तो मैं आपको थोड़ा सा अगर बताना चाहूँ तो आप एक शेयर नहीं खरीद पाते हो, कोई बड़े शेयर्स होते हैं तो उनको अब कितने भी शेयर, आधा पौना जो भी है जिस प्रकार से है खरीद सकते हो, ठीक है। और ये किस प्रकार से आगे आने वाला है मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। और उसके बाद में H E L, Titagarh wagons है, I D F C first bank है, जुबिलेंट फूड वर्क्स है, ये सारी खबरें हैं मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, कंप्लीट वीडियो आपको देखना है। तो अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिल जाएगी। और आपका कोई क्वेरी है, आपका कोई सवाल है तो वहां पर आप हमसे पूछ सकते हो। डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको क्या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं वन बाय वन जो भी चीजें हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो आरबीआई की एमपीसी की मीटिंग है वो मैंने आपको बता ही दिया था। अब आप बोलोगे कि ये रोज बता करके क्यों बोर कर रहे हो, तो रोज बताने से मतलब नहीं है, रोज इसमें अपडेट आती है, ठीक है। तो यहाँ पे छह अक्टूबर को ये दस बजे अनाउंसमेंट होगी, लेकिन अब यहाँ पे मैंने आपको कल बताया था कि मार्केट के अंदर जब पॉलिसी मीटिंग है वो स्टार्ट हो जाती है ना, उसके बाद में पोल करवाए जाते हैं मार्केट एक्सपर्ट के साथ में। तो यहाँ पे पोल करवाया गया, तो इस बार यहाँ पे पोल के अंदर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे ज़्यादातर लोग ये मान के चल रहे हैं, या हंड्रेड परसेंट आप बोलोगे कि यहाँ पे जो आरबीआई गवर्नर साहब है वो इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाएंगे। फिर दूसरा यहाँ पे पोल करवाया गया था जिसमें कहा गया कि पॉलिसी पर रुख कैसे आरबीआई बदलेगा या नहीं बदलेगा। तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि जो पहले रुख था अकोमोडेटिव वो ही रहने वाला है, उसको यहाँ पे हटाएंगे नहीं, ठीक है। इसके बाद में इस पॉलिसी के बाद दरें बढ़ेंगी, तो यहाँ पे एक बोला कि इस पॉलिसी के अंदर तो यहाँ पे क्या हुआ कि नहीं बढ़ाएंगे, ठीक है। लेकिन क्या इस पॉलिसी के बाद में जो पॉलिसी आएगी नवंबर के अंदर, उसके अंदर यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे, तो यहाँ पे साफ साफ कह दिया कि नहीं बढ़ाएंगे, ये एक्सपर्ट्स की राय है, ठीक है। अब फिर बाद में बोला कि जीडीपी का अनुमान है वो बदलेंगे या नहीं बदलेंगे, तो पच्चीस परसेंट लोगों का जो एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि पच्चीस परसेंट का मानना है कि बदलेंगे और पचहत्तर परसेंट का क्या है कि नहीं बदलेंगे। इसके बाद में महंगाई का अनुमान है जो कि आरबीआई आरबीआई गवर्नर साहब पिछले पॉलिसी के अंदर भी बता के गए थे, तो उस पॉलिसी के जो यहाँ पे महंगाई का अनुमान था उस अनुमान को बदलेंगे या नहीं बदलेंगे, तो पचहत्तर परसेंट का मानना है कि बदलेंगे। तो आपको मैं बता दूं कि ज़्यादातर जो पोल करवाए जाते हैं उसी प्रकार से आरबीआई गवर्नर साहब की पॉलिसी आती है। तो आपको ये चीज़ क्लियर कट पता लग गई होगी कि यहाँ पे पॉलिसी में क्या आने वाला है। अब इसका इंपैक्ट क्या होगा, अब देखना सिर्फ ये है, डेटा आपको पता हो गया कि यही चीज आने वाली है। अब देखना क्या है आपको, एक तो जो महंगाई का अनुमान है ना, ये वाला मैं थोड़ा सा पीछे लेता हूं, ये वाला जो आपको दिख रहा होगा कि महंगाई का अनुमान है वो कितना बढ़ाते हैं, ठीक है, और दूसरा उनका टोन किस प्रकार का रहने वाला है वो देखना आपके लिए, और गाइडेंस किस प्रकार का रहने वाला है वो देखना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये चीज़ है जो डेटा आया है जो मैंने आपके सामने रख दिया है। अब यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था कि एक इंडिया के अंदर भी फ्रैक्शनल शेयर है उसके ऊपर काम होने वाला है, फ्रैक्शनल शेयर सिस्टम है वो लागू किया जाएगा। तो ये सबसे पहले तो मैं क्या क्या होता है वो बताऊंगा। तो देखो, बहुत सारी कंपनियों के शेयर हैं वो महंगे होते हैं। जैसे आप एम आर एफ का शेयर देखोगे तो एक लाख रुपए का शेयर है, पेज इंडस्ट्री का देखोगे तो वो पचास हजार के करीबन पहुंच जाएगा, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी कंपनियों के शेयर हैं जो महंगे हैं, ठीक है। अब किसी आदमी के लिए पांच हजार का शेयर भी महंगा होता है, किसी के लिए पांच सौ रुपए का शेयर भी क्या होता है, महंगा होता है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं वो एम आर एफ के अंदर खरीदते होंगे, खरीदना चाहते होंगे, लेकिन एक लाख रुपए का शेयर है, एक शेयर ही आएगा एक लाख रुपए में, तो कौन उसके अंदर खरीदेगा। तो अब यहाँ पे फ्रैक्शनल शेयर का मीनिंग ये है कि ये यू एस ए के अंदर चलता है ये टर्म, ठीक है, यू एस में ये चीज चलती है, फ्रैक्शनल शेयर है। तो ये क्या है, तो आपको मान लो कि आपके पास दस हजार रुपए हैं, ठीक है, और आप दस हजार रुपए से यहाँ पे क्या करना चाहते हो, सोच रहे हो कि मुझे एम आर एफ का शेयर खरीदना है, ठीक है। तो आप जितना अमाउंट है वो डालना चाहो उतना अमाउंट एमआरएफ एमआरएफ के शेयर के अंदर आ जाएगा। जैसे म्यूचुअल फंड के अंदर आप कोई यूनिट खरीदते हो ना, तो जितना पैसा आप डालोगे उतने ही यूनिट, यानी कि पॉइंट्स के अंदर भी यहाँ पे अब आना शुरू हो जाएगा। पॉइंट्स का मीनिंग ये है कि आपने मान लो कि एम आर एफ का एक शेयर नहीं खरीद सकते तो आप आधा शेयर खरीद लो, पॉइंट फाइव खरीद खरीद ले खरीद लोगे या पॉइंट वन परसेंट खरीद लोगे। तो इस प्रकार के शेयर भी आप बाइंग कर सकते हो अब आने वाले टाइम के अंदर। अब यहाँ पे ये जो रिटेल जितना चाहे, जैसे पाँच, दस, पचास या सौ रुपए के शेयर जितना भी आप खरीदना चाहो, पाँच रुपए के खरीदने हैं, दस रुपए के खरीदने हैं, पचास रुपए के खरीदने हैं, इस प्रकार से शेयर्स हैं वो आप खरीद सकते हो। यहाँ पे जो नंबर के ऊपर फिक्स कर दिया था कि आपको मिनिमम एक शेयर खरीदना ही खरीदना पड़ेगा या मिनिमम दो सौ शेयर खरीदने ही खरीदने पड़ेंगे, ऐसे नंबर्स फिक्स नहीं किए जाएंगे। अब आपका जो अमाउंट है वो कितना भी यहाँ पे हो, ठीक है, उस अमाउंट के हिसाब से जो शेयर बनता है उस टाइम पे वो शेयर आप उतना खरीद सकते हो। तो ये इस प्रकार की फैसिलिटी होने वाली है। इसकी जो चर्चा है वो यहाँ पे शुरू हो चुकी है और शुक्रवार को एम सी ए फ्रैक्शनल शेयरों पर सेबी को एक प्रेजेंटेशन देने वाला है और सेबी खुद ये चाहता है कि ये चीज हो, ठीक है। अब आपको मैंने बहुत बार बताया है कि अमेरिका के अंदर यहाँ पे पैंतालीस परसेंट पॉपुलेशन है वो स्टॉक मार्केट के अंदर काम करती है। तो पैंतालीस परसेंट ऐसे ही काम नहीं करती है, बहुत अच्छी अच्छी कंपनियों के अंदर कई सारे लोग हैं वो पैसा लगाना चाहते हैं लेकिन उनके शेयर्स महंगे हैं। तो वो अगर फैसिलिटी इस प्रकार की होगी कि फ्रैक्शंस में आप पाँच रुपए का, दस रुपए का, सौ रुपए का जो शेयर खरीदना चाहो उतने शेयर्स के अंदर खरीद सकते हो। अब ये चीज़ यहाँ पे लागू होती है तो वास्तव के अंदर क्या होगा कि बहुत सारे लोगों के यहाँ पे share market के अंदर इंटरेस्ट होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास इतनी सेविंग्स होती है कि वो पैसा डाल सकते हैं, ठीक है। और एक और चीज़ यहाँ पे क्या होने वाला है कि यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म का जो बड़ा पोर्टफोलियो बनाते हो ना, ठीक है, लॉन्ग टर्म का जो पोर्टफोलियो बनाते हो उस पोर्टफोलियो के अंदर भी आप मान लो कि आप एम आर एफ का शेयर खरीदना चाहते हो और आपके पास बीस कंपनियां हैं उस पोर्टफोलियो में, ठीक है, तो आप मान लो कि दस लाख रुपए वहां पे आप डालना चाहते थे, तो आपके वहां पे क्या हो रहा था कि बीस कंपनियों में आप खरीद रहे थे, लेकिन एम आर एफ का शेयर है वो आप बाइंग कैसे कर पाओगे, क्योंकि वहां पे एम आर एफ का शेयर बाइंग करोगे तो आपका अकेला ही एक लाख रुपए लेके जाएगा। तो अब क्या होगा, आपका जो मान लो कि आप दस कंपनियों में बाइंग करना चाहते हो और आपके पास एक लाख रुपए है, तो आप दस कंपनियों में दस दस हजार रुपए क्या करोगे, डायरेक्टली आप डाल सकते हो और जितना शेयर दस हजार रुपए के अंदर आ जाएगा उस प्रकार से ये आपके पोर्टफोलियो में सेटल हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप एक शेयर खरीदो ही मिनिमम, आपका आधा है पॉइंट में जो भी शेयर है वो आएगा तो उस प्रकार से आ जाएगा। तो ये बहुत अच्छी चीज होने वाली है इंडियन मार्केट में भी, तो इस चीज का ध्यान रखना है और ये जल्द से जल्द लागू हो सकती है, ठीक है। अब एक और चीज है I D F C first bank, इसने क्या किया है, एक क्यू I P launch किया है फंड रेज करने के लिए, तीन हजार करोड़ रुपए का फंड रेज करने वाला है और क्यू I P launch किया है, उसका फ्लोर प्राइस है वो चौरानवे पॉइंट पाँच के करीबन है और यहाँ पे जो रियल मार्केट प्राइस है वो इक्यानवे के करीबन आ गया है। तो भाई आप क्यू I P के अंदर क्यों करोगे, आपको इस क्यू I P में नहीं लगाना है। हालांकि बैंक बहुत अच्छा है, यहां से काफी अच्छी ग्रोथ करने वाला है। जब ये चालीस रुपए पचास रुपए था तब भी यहां पे लोगों के पास इसके अंदर पैसे लगाने के लिए यहां पे होड़ लगी हुई थी और यहां पे अभी भी है वो काफी अपसाइड बनने वाली है, ठीक है। तो आप क्यू I P के अंदर आपको ये चौरानवे का मिलेगा, उससे अच्छा है कि आप यहाँ पे जो प्राइस दिख रहा है उस प्राइस के अंदर बाइंग करो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आप इस प्राइस के अंदर जो ये, ये जो क्यू I P है इसके अंदर नहीं लगाना है आपको। अगर बाइंग करना है या इन्वेस्टमेंट करना है तो सीधे मार्केट के ऊपर जाकर के करना है। तो ये मेरी राय है इसके अंदर कि फंसे ना, ऊपर मिल जाएगा आपको, ठीक है। अगर ये आप मार्केट के अंदर जाओगे तो आपको सस्ते में मिलेगा, अगर क्यू I P के थ्रू जाओगे तो आपको महंगा मिलेगा। इसी के साथ में यू एस की बॉन्ड यील्ड है वो सोलह साल की नई ऊंचाई के ऊपर है। आप ध्यान रखिएगा, यू एस की जो बॉन्ड यील्ड है दस साल की बॉन्ड यील्ड, उसको आप देखोगे तो सोलह साल के हाई के ऊपर है, ठीक है, चार पॉइंट आठ परसेंट के करीबन चला गया है। और ये एक यहाँ पे काफ़ी ये समझो कि नेगेटिव यहाँ पे न्यूज़ है इंडियन मार्केट के लिए भी और यू एस के मार्केट के लिए भी। और डॉलर इंडेक्स को देखोगे तो एक सौ छह के करीबन चला गया है। क्रूड ऑयल को देखोगे तो क्रूड ऑयल क्या है, OPEC की आज क्या होने वाली है, रात में मीटिंग होने वाली है, उसके चलते यहाँ पे थोड़ा सा क्या हो रहा है नीचे या यहाँ पे ठंडा हो रहा है। तो ये तो अगर नीचे आता है तो ये एक अच्छी चीज है।
बस OPEC plus की मीटिंग के अंदर ये जो कट है कि यहाँ पे प्रोडक्शन कट हम करेंगे, इस प्रकार की कोई न्यूज़ नहीं आनी चाहिए। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि यहाँ पे क्रूड ऑयल नहीं बढ़ना चाहिए। फिर इसके बाद में सेबी ने एक और यहाँ पे नियम निकाला है कि कई जो ट्रेडर्स हैं, जैसे राकेश झुंझुनवाला जी थे वो, और बहुत सारे रिटेल ट्रेडर हैं, तो उनकी अचानक से कई बार ऐसी दुर्घटना हो जाती है, तो उस वजह से उनके डीमैट अकाउंट को अब क्या कर लिया जाता था, पहले क्या होता था कि बहुत सारे फ्रॉड कर लिए जाते थे और उसका जो रियल नॉमिनी है उसको पैसे नहीं मिल पाते थे या डीमैट का जो भी उसके अंदर इन्वेस्टमेंट है वो नहीं मिल पाता था, ठीक है। तो अब सेबी क्या कर रही है कि यहाँ पे मृत के निवेशकों के सेंट्रलाइज रिकॉर्ड पर नियम जारी किया है उन्होंने, और यहाँ पे सीधा कहा है कि नॉमिनी होगा या फिर जॉइंट के अंदर, जॉइंट अकाउंट है तो जॉइंट के अंदर जो भी चीजें हैं तो उस की पहले जांच की जाएगी और उसके बाद में पहले जैसे ही उसकी डेथ होती है या कुछ भी होता है तो उसके खाते को फ्रीज कर दिया जाएगा और फिर यहाँ पे सर्टिफिकेट होगा, सब चीज़ें यहाँ पे जांच होगी, उसके बाद में ही क्या किया जाएगा, उस अकाउंट को अनफ्रीज करके नॉमिनी या फिर जॉइंट अकाउंट जिसके साथ में है उसको यहाँ पे रियल जो है उसका हकदार उसको पैसे दिए जाएंगे। ऐसे ही उस इन्वेस्टमेंट को उसको नहीं दिया जाएगा। ये चीज़ की गई है जो बहुत अच्छी चीज़ है। बहुत सारे फ्रॉड कर लिए जाते थे क्योंकि लोगों को पता रहता था, कोई भी आदमी है वो इन्वेस्ट करता था, दूसरे लोगों को उसके बारे में पता रहता था, तो वो उस चीज़ को फ्रॉड कर लेते थे और रियल जो उसका हकदार है उसको नहीं मिल पाता था। तो ये चीज़ अच्छी ली है। इसके साथ में अब देखो मैं थोड़ा सा न्यूज़ बताना चाहूँगा कि पाँच अक्टूबर से यहाँ पे क्या होने वाला है, जो वर्ल्ड कप है वो शुरू होने वाला है, ठीक है। अब वर्ल्ड कप तो शुरू होने वाला है, तो इससे मैंने आपको कल भी बताया था कि वर्ल्ड कप के अंदर देखोगे तो एयरलाइंस है, होटल है, फूड कंजम्पशन है, ये सारी चीज़ों के शेयर्स बढ़ने वाले हैं। अब उसके अंदर भी देखोगे तो सबसे ज़्यादा आपको फायदा होने वाला है ऑनलाइन डिलीवरी, फूड डिलीवरी के अंदर, क्योंकि जो इंडिया के अंदर पूरे मैचेज होंगे और दो बजे से मैच शुरू होगा, ठीक है। दो बजे से यहाँ पे मैच शुरू होगा। दो बजे कौन सा है, टू पी एम से मैच शुरू होगा और फिफ्टी ओवर का यहाँ पे क्या है, ये है वनडे एक टाइप का मैच है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि खाना ऑनलाइन यहाँ पे ऑर्डर किया जाएगा, तो ये zomato के लिए, और पिज्ज़ाज हैं जो भी जंक, उसको मैं जंक नहीं बोलूँगा, आपको यहाँ पे बहुत सारे फूड होते हैं जिनको फास्ट फूड आप बोल सकते हो, तो वो सारी चीज़ें हैं ऑर्डर किए जाएंगे। तो Jubliant Food है वो बहुत अच्छा यहाँ पे हर साल आप देखोगे हर बार जो वर्ल्ड कप होता है उसके अंदर बहुत अच्छा रेवेन्यू करता है। ये पूरे दो साल तक अगर मान लो कि नेगेटिव के अंदर काम कर रहा है, ठीक है, मैं आपको एग्जांपल देके बता रहा हूं कि मान लो कि Jubliant Food Works है वो दो साल तक अच्छे से रेवेन्यू जनरेट नहीं कर रहा है, और जब कोई वर्ल्ड कप आता है और उस वर्ल्ड कप के अंदर दो महीने इसका जो रेवेन्यू आता है ना, तो ये सबको एक साथ रिकवर कर लेता है, इतना यहाँ पे ऑर्डर्स इसके अंदर आते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, तो मैंने आपको बता दिया है। इसी के साथ में यहाँ पे आप देखोगे कि कम से कम इकोनॉमी के अंदर तेरह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का बूस्ट संभव है इस वर्ल्ड कप से। यहाँ पे आपको दिख गया होगा, ये मैंने zomato का डाला है कि सालाना इसका नेगेटिव ग्रोथ रहती है, लेकिन वर्ल्ड कप आता है तो दो तीन महीने के अंदर ये नेगेटिव है ना वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये चीज़ देखिएगा। इसी के साथ में जो मैंने आपको न्यूज़ बताई है और भी बहुत सारी खबरें हैं, जैसे titagarh वैगन वैगन को आप देखोगे तो titagarh वैगन को यहाँ पे गुजरात मेट्रो के लिए आठ सौ सत्तावन करोड़ का ऑर्डर मिला है, ठीक है। इसी के साथ में एच ए एल है, उसने बहुत सारे डिफेंस के यहाँ पे ऑर्डर्स लिए थे, उनके अंदर पहला ऑर्डर है उसको कंप्लीट कर दिया है इसने। फाइटर जेट है वो यहाँ पे डिलीवर कर दिया है और इसी प्रकार से डिलीवरी देता है तो यहाँ पे और ऑर्डर्स आने के पूरे पूरे चांसेस। तो ऐसे बहुत सारी खबरें आती रहती हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट खबरें मैंने आपको बताई हैं, ट्रिगर्स मैंने आपको बताए हैं। तो एनालिसिस आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर से जरूर बताएगा, और वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.